Gujarat Titans versus Lucknow Super Giants के बीच खेला गया रोमांचक मुकाबला, जिसकी जीत के हीरो रहे Mohammed Shami. भले ही लास्ट में Rahul Tewatia और मनोहर ने मिलकर पारी को जीत दिलाई, लेकिन यहां पर Mohammed Shami ने पहली ही गेंद से Gujarat Titans की जीत तय कर दी थी। हुआ ये दोस्तों कि Gujarat Titans और लखनऊ सुपर जायंट्स के मुकाबला खेला गया वानखेड़े स्टेडियम मुंबई के मैदान पर, जहां लखनऊ सुपर जायंट्स के कप्तान, जिनकी कीमत इस बार सत्रह करोड़ रुपए थी, वो पहली गेंद का सामना कर रहे थे और पहली ही गेंद पर Mohammed Shami ने उनको चलता कर दिया। मानो Hardik Pandya के अंदर महेंद्र सिंह धोनी की आत्मा आई और उन्होंने तुरंत ही डीआरएस भी ले लिया था। तो पता लगा बल्ले की एज लगते हुए सीधा कीपर के हाथ में गई गेंद और उनको दिया गया आउट। KLRAHUL के आउट होने के बाद तो मानो विकेट की छड़ी लग गई। फिर क्विंटन डिकॉक सात रन बनाकर Mohammed Shami की गेंद पर क्लीन बोल्ड हुए। एक कैच आउट होता है, एलबीडब्ल्यू आउट होता है, रन आउट होता है, लेकिन क्लीन बोल्ड करना ऐसे क्विंटन डिकॉक जैसे बड़े प्लेयर को बहुत बड़ी बात है Mohammed Shami जैसे महानतम खिलाड़ियों के लिए। इवन लुइस दस रन बनाकर एरन, Varun Aaron की गेंद पर आउट हुए। फिर मनीष पांडे को भी जल्दी चलता कर दिया Mohammed Shami ने। उनतीस रन के अंदर टीम के चार विकेट गिर चुके थे लखनऊ सुपर जायंट्स के। वापसी का तो उनके पास कोई मौका ही नहीं था और ये सब पॉसिबल हो सका Mohammed Shami की वजह से। लखनऊ सुपर जायंट्स ने पहले बल्लेबाजी करते हुए एक सौ अट्ठावन रन छह विकेट के नुकसान पर बनाए थे। वहीं Gujarat Titans ने एक सौ इकसठ रन पांच विकेट के नुकसान पर आसानी से चेस करते बनाया, जिसमें सबसे बेहतरीन पारी Rahul Tewatia ने चौबीस गेंदों में चालीस रन की, Hardik Pandya ने अट्ठाईस गेंदों में तैंतीस रन की, David Miller ने इक्कीस गेंदों पर तीस रन और Abhinav Manohar ने सात गेंदों पर पंद्रह, तो वहीं Matthew Wade ने उनतीस गेंदों पर तीस रन की खेली थी। लेकिन लखनऊ सुपर जायंट्स के दो बेहतरीन खिलाड़ी दीपक हुडा ने इकतालीस गेंदों पर पचपन रन बनाए, आयुष बडोनी ने इकतालीस गेंदों पर चौवन रन, तो वहीं क्रुणाल पंड्या ने तेरह गेंदों पर इक्कीस रन बनाए। लेकिन दोस्त और भाई जो एक टीम में थे KLRAHUL और क्रुणाल पंड्या, उनको हार का सामना करना पड़ा Hardik Pandya की पलटन के आगे, और जिसका जीत का श्रेय गया Mohammed Shami को, क्योंकि उन्होंने दो विकेट चटकाए थे, तीन विकेट चटकाए थे चार ओवर में महज पच्चीस रन देते हुए। वहीं Varun Aaron ने दो विकेट, Rashid Khan ने भी एक विकेट चटकाया, लेकिन जीत के हीरो रहे Mohammed Shami. चार मैचेस अभी तक हम सभी ने देखे हैं आईपीएल में हुए हैं दो हज़ार बाईस के इस मुकाबले में। उसमें से तीन मुकाबले में दोस्तों गेंदबाज को मैन ऑफ the match चुना गया, जहां पहला मुकाबले में हम सभी ने देखा उमेश यादव की बेहतरीन गेंदबाजी की वजह से उन्हें मैन ऑफ the match खिताब मिला। फिर दिल्ली कैपिटल्स और मुंबई इंडियंस के बीच खेले गए मुकाबले में कुलदीप यादव ने तीन विकेट चटकाई थी, उनको मैन ऑफ the match मिला। फिर शाम वाले मुकाबले में पंजाब किंग्स और बैंगलोर के बीच ओडियन स्मिथ ने आठ गेंदों पर पच्चीस बनाया था, फिर उन्हें मैन ऑफ the match मिला। लेकिन इस मुकाबले में Mohammed Shami ने अपनी गेंदबाजी से मैन ऑफ the match का खिताब हासिल किया और टीम Gujarat Titans को बड़ी जीत दिलाई पहले ही डेब्यूट मैच में। तो क्या कहते हैं दोस्तों, Mohammed Shami जैसा इस समय कोई गेंदबाज है जिसके साथ आप कंपेयर करना चाहोगे? वैसे तो कोई नहीं दिखता, लेकिन शमी की बात ही निराली है। अब अगला मुकाबला दोस्तों राजस्थान रॉयल्स वर्सेस सनराइजर्स हैदराबाद का मैच नंबर पाँच शाम साढ़े सात बजे आप देखेंगे मंगलवार की कि किस तरीके से दोनों टीमें जब भिड़ेंगी तो खतरनाक मैच होगा। Kane Williamson versus Sanju Samson. Next nine sports.